बाइडेन ने कहा था भारत आगे नहीं बढ़ रहा क्योंकि वो जेनोफोबिक देश है,
जो बाइडेन जो हैं उन्होंने एक कमेंट किया एक दो दिन पहले जिसमें उन्होंने जिक्र किया कि चाइना, जापान और भारत जो है इधर जीनोफोबिया है।
लेकिन उसका पलटवार भारत ने बड़े ही अनोखे अंदाज में दिया है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने अमेरिकी राष्ट्रपति के बयान पर कहा है कि भारत हमेशा से बहुत ही अनोखा देश रहा है जो अपनी मेहमान नवाजी के लिए जाना जाता है।
We are the most open, most pluralistic, the most understanding society in the world.
Economy की बात करते हैं, कहते हैं जी जापान तरक्की नहीं कर रहा, इंडिया तरक्की, और इंडिया की जो इकोनॉमी देखे वो 8.4%, 8.6% पे, आपकी इकोनॉमी की ग्रोथ क्या है? 2% पे है।
There was some talk about economic performance. आप जानते हैं कि हमारे यहाँ जो है जीडीपी जो है सात परसेंट पे है। आप दूसरे लोगों का जीडीपी चेक करिए, ग्रोथ रेट चेक करिए।
अट्ठाईस kilometre of highway every day हम बना रहे हैं। हम आठ नए एयरपोर्ट एवरी ईयर हम बना रहे हैं। दो नए मेट्रो सिस्टम एवरी ईयर हम बना रहे हैं।
207 मेगावाट के करीब वो बिजली बना रहा है। अड़तीस हजार हेक्टेयर उनकी जो है वो जमीन सैराब हो गई है।
चीमा साहब, मैं बहसीत बीइंग एन अमेरिकन, मेरा ख्याल है मैं इंडिया से माफी मांगना चाहूंगा उनकी स्टेटमेंट पे, क्योंकि बाबा जी मुझे लग रहा है उस दिन शायद दवाई नहीं खाई थी उन्होंने।
साहब, अमेरिकी सदर जो बाइडेन जो हैं उन्होंने एक कमेंट किया एक दो दिन पहले जिसमें उन्होंने जिक्र किया कि चाइना, जापान और भारत जो है इधर जीनोफोबिया है, ये जीनोफोबिक कंट्रीज हैं कि ये जो है, और हमारी जो तरक्की का राज है वो ये है कि हम और ममालिक के लोगों को आने देते हैं, वेलकम करते हैं और हम जो है इसीलिए तरक्की कर रहे हैं। आप भारत के जो मिनिस्टर फॉर एक्सटर्नल अफेयर हैं डॉक्टर जयशंकर, उन्होंने भी इस पे कमेंट किया है और उन्होंने कहा है कि भाई हम तो ऐसे नहीं हैं और दुनिया इंडिया आती है, और उन्होंने सी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का भी जिक्र किया है। डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं, एक तरफ अमेरिका के अंदर स्टूडेंट्स पे इतनी ज़्यादा सख्त लाइन ली हुई है, इलेक्शंस भी आ रहे हैं, जो बाइडन ने ऐसा क्यों कहना पड़ा ख़ास तौर पे ये जापान एंड इंडिया के बारे में, जो कि दोनों इत्तेहादी मुल्क हैं, चलो चाइना तो ठीक है राइवल है, how do you see this Joe Biden statement sir?
मैं एक बात बताता हूं, आज की तारीख में अमेरिका रोते हैं कि यार चाइना तो हर जगह पहुंच गया और चाइना हमें मात दे रहा है और चाइना ये कर रहा है वो कर रहा है और चाइना बिल्कुल हमें आंखें दिखा रहा है। चाइना सभी को आंखें दिखा रहा है दुनिया भर में, लेकिन अमेरिकन्स इस बात के लिए बड़ा ये कहते हैं। मैं एक बात बताना चाहता हूं अमेरिकन्स को, चाइनीज की एक आदत अच्छी है, वो अपने काम से काम मतलब रखते हैं। वो दूसरे के घर में क्या बन रहा है, किसकी सास से कौन सी बहू से लड़ाई हो रही है, इन सब चक्करों में नहीं पड़ते चाइनीज। उनका मैटर सिर्फ एक है और उनका मैटर है पैसा। वो कहते हैं पैसे की बात करो, if you are not talking about money you are wasting China.
Cheema साहब, मैं बहसीत बीइंग एन अमेरिकन मेरा ख्याल है मैं इंडिया और भारत, इंडिया और चाइना से, भारत और चाइना दोनों से माफी मांगना चाहूंगा उनकी स्टेटमेंट पे, क्योंकि बाबा जी मुझे लग रहा है उस दिन शायद दवाई नहीं खाई थी उन्होंने या कुछ हो चुका था। दो दो चार चीजें हैं जो मेरा ख्याल है फ्यूचर में अमेरिकन को सीखनी होंगी। एक तो ये सीखना होगा कि they cannot be right all the time, और दूसरा ये कि दुनिया को लेक्चर देना, ये दो चीजें छोड़नी होंगी, क्योंकि अब इनके ना अपने वो हालात हैं और ना ही इन्हें दूसरे देशों के बारे में, दूसरे कंट्रीज के बारे में इतना ज्यादा नॉलेज है मेरा ख्याल। इनका जो ये स्टेटमेंट देना किसी फंड रेजर के अंदर परसों, ना सिर्फ दुनिया इसको बड़ा इसको क्रिटिसाइज कर रही है, अमेरिका के अंदर क्रिटिसाइज हो रहा है कि how can you compare yourself with China and India. दोनों की इकोनॉमीज डिफरेंट है, दोनों के दोनों के कल्चर अलग है, जियोग्राफिक लोकेशन उनकी अलग है, उनके मजाहिब अलग हैं, उनके मजहब और हैं। आप how dare you talking about them. और फिर उसके बाद देखें कि इलेक्शन के इस क्रिटिकल टाइम के अंदर जब पहले ही आपकी परफॉर्मेंस जीरो है और इमिग्रेशन आपका एक सबसे बड़ा नासूर है, आपका आपका सबसे बड़ा मिस्टेक है, आपका सबसे बड़ा ब्लंडर है इस वक्त, और आपने उसी पटारी में से सांप निकाल लिया अपने लिए ही। मेरा ख्याल, मैं अब उस पर मैं बताना ये चाहूंगा ये क्या है दरअसल हकीकत ये एक लिबरल माइंडसेट है जो कि आपने देखा होगा माजी में हिलरी क्लिंटन ग्लोबलिज्म की बात करती थी, one world one currency one love. यार कैसी बातें कर रहे हो आप, कभी ये पॉसिबल है? ये आप एक एक फिक्शन, एक ख्याल ख्याल का इजहार कर सकते हैं, लेकिन आप ये कह नहीं सकते God is creating us differently. हाँ, इक्वालिटी की बात सिर्फ सियासी तौर पर ठीक लगती है, वरना चीमा साहब एक शख्स काला है, एक गोरा है, एक लंबा है, एक छोटा है, गॉड इज क्रिएटिंग इट. हाँ, इसमें आप ये अच्छा, फिर इकानमी की दूसरी इकानमी की बात करते हैं, कहते हैं जी जापान तरक्की नहीं कर रहा, इंडिया तरक्की, और इंडिया की जो इकानमी देखे वो 8.4 परसेंट, 8.6 परसेंट पे, आपकी इकानमी की ग्रोथ क्या है? 2 परसेंट पे है। किस तरह आप कह सकते हैं कि आपने जो इलीगल इमिग्रेशन खोली हुई है, पूरा एक जो लूट सेल लगाई है, वो काम कर रही है? किसी न्यूयॉर्कर को कॉल करके देखें जो आपकी इमिग्रेशन के हालात हैं वहां पे, एक लाख सतासी हजार इलीगल लोग वहां पे दंदनाते फिर रहे हैं, दस दस बिलियन डॉलर की शॉपिंग मॉल बंद हो चुके हैं, फार्मेसियां स्टोर ताले लग चुके हैं वहां पे। ये आप इमिग्रेशन कर रहे हैं आप, this is how you are welcoming them here.
और दूसरा आज भी अगर देखा जाए बॉर्डर पे जो बच्चे छोड़ जाते हैं जो जो, जो पिछली दफा इनका लोग पिंजरों में बच्चे बंद किए हैं उन्होंने।
2011 में तो पहली बार बेटा, पहली बार हमारी पर कैपिटा, पर कैपिटा की बात कर रहा हूं, आपसे ज्यादा हुई 2011 में, फर्स्ट टाइम। उससे पहले बराबर की थी, आपकी थोड़ी ज्यादा थी। उसके बाद जब ये आए तो फिर तो रॉकेट की तरह हम उड़ पड़े विद द प्रेजेंट गवर्नमेंट। ये तकलीफ होती है कि ये कहां से कहां पहुंच गए। हमारी सभ्यता में और दुनिया की जितनी सभ्यता है, मैंने सब जगह देखा है, ईर्ष्या, जेलसी एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है। तो आप चाहते हैं कि भाई वो, वो वाली सरकार लाओ जो कुछ ना कर सके, ये तो बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। मेरे विदेशी फ्रेंड्स यहाँ आते हैं, कई बार मैं उनसे मिलता हूँ, मुझसे कहते हैं कि आप अपने आप को डेवलपिंग कंट्री क्यों कहते हो, इंफ्रास्ट्रक्चर देखो। बेटा आपको मैं फिगर्स देता हूँ विच करोड़ों लोग आपका कार्यक्रम देखते हैं। You know you are insanely popular, आपका जो चैनल है सारी दुनिया देखती है। अब मैं आपको फिगर्स देता हूँ, 28 kilometre of highway every day हम बना रहे हैं, हम 8 नए एयरपोर्ट एवरी ईयर हम बना रहे हैं, 2 नए मेट्रो सिस्टम एवरी ईयर हम बना रहे हैं। अमेरिका की आबादी 33 करोड़ की है, मेरे पास 34 करोड़ विद्यार्थी हैं, जिसमें से 51% हमारी बेटियां हैं। देखिए जब ये ग्रेजुएट करेंगे, पढ़ लिख जाएंगी, फैमिलीज अपने आप कम होंगी, क्योंकि अब हमारा ऑलरेडी जो टोटल फर्टिलिटी रेट है, यानी जितने बच्चे एक महिला पैदा करती है रिप्रोडक्टिव ईयर्स में, वो 1.9 पे पहुंच गया।
चीमा साहब 27 मिलियन, मैं दूसरा भी बल्कि जो इस वक्त रफ एस्टिमेट है कि 27 मिलियन इलीगल इमिग्रेंट्स जो हैं इस वक्त दंदनाते फिर रहे हैं अमेरिका के अंदर, जो कि एक नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट है वो। उनके अंदर डोनाल्ड ट्रंप साहब, मैं शायद आपको बताया था कि एक हफ्ता मुझे मौका मिला है उनके साथ ट्रैवल करने का सुपर ट्यूसडे से पहले, मुसलसल हर स्पीच के अंदर वो कहते थे कि तकरीबन सताईस हजार से तीस हजार चाइनीज मिलिट्री एज के इस वक्त अमेरिका एंटर हो चुके हैं, शायद चाइना अमेरिका के अंदर आर्मी बिल्ड कर रहा है अपनी, ये इमिग्रेशन हो रही है। दूसरा उसके बाद ये है कि यहाँ पे लोग मुसलसल लोग यहाँ पे क्राइम कमिट करते हैं, रेप करते हैं, मर्डर करते हैं, उनको अरेस्ट किया जाता है या फिर बाद में छोड़ दिया जाता है या डिपोर्ट किया जाता है, वो फिर वापस आ जाते हैं। ये इमिग्रेशन हो रही है यहाँ पे।